देश दुनिया में अपनी मिठास के वजह से जाने जाने वाली इलाहाबादी अमरूद की खुशबू इस बार फिजाओं में नहीं घुलेगी, क्योंकि संगमनगरी के में इस बार भी अमरूद की पैदावार में कमी देखी जा रही है। लगातार कीटनाशकों के हमले से कहीं न कहीं इलाहाबादी अमरूद के बाग में फलों का पैदावार में भारी गिरावट आई है। लोगों के मुंह में मिठास घोलने वाले इलाहाबादी अमरूद पर इस बार भी बीमारियों और कीटों ने हमला बोल दिया है। पिछले साल के बाद लगातार यह दूसरा मौका है जब पैदावार पर असर पड़ा है। इस वर्ष तो सिर्फ 30 से 20 प्रतिशत ही अमरूद के उत्पादन की बात सामने आई है। इतना ही नहीं, जो भी फसल तैयार हुए हैं उसमें भी कीटों ने हमला बोल दिया है। अमरूद के बागों पर उटका रोग का लंबे समय से खतरा बना हुआ है। जमीन की नमी तथा मौसम के साथ कीटों ने भी परेशानी बढ़ा दी है। नमी की वजह से फसल मक्खी का प्रकोप बढ़ गया है। इसकी वजह से फूल गिरते जा रहे हैं और फसल नहीं उग रहे हैं। फसल खराब होने का नतीजा यह भी है कि सिविल लाइन के जो अमरूद मार्केट था, इस बार भी वहाँ पर सफ़ेदा और सोफिया अमरूद देखने को नहीं मिलेगा।
पहले तो बहुत फ़ायदा था। दो साल समझ लो कि बिल्कुल रकम भी नहीं आती, सब किसान लोग जो है मालिक को दे देते हैं और हम लोग मर जाते हैं बेमौत। दो साल से अब की तो और बुरी कंडीशन है। और कुछ फ़ायदा कोई लाभ है नहीं। क्या करें? अरे यहाँ का अमरूद पूरा इलाहाबाद पूरा मशहूर अमरूद है, लाल वाला। मतलब ये दो साल से हम लोग मरे चले जा रहे हैं, कोई वही नहीं है। क्या करें, मजबूर किसी तरह काम चलाया जाता है। अरे अब समझ लो अस्सी हज़ार रुपये के लिया था। अस्सी हज़ार में आप समझ लीजिए कुछ नहीं, सिर्फ़ पाँच हज़ार रुपये अच्छा आया है बस, पिछले साल। और अब की तो अब वही पिछले साल से अब की कंडीशन ख़राब है।
हम लोग हम लोग बाग मतलब बीघा के हिसाब से लेते हैं चालीस हज़ार पचास हज़ार साठ हज़ार और उसके बाद इसमें फ़सल आ ही नहीं रहा है। दो साल से हम लोग का बड़ा नुकसान हो रहा है और हम लोग भुखमरी के कगार पर हैं और हम लोग का लड़कों को पढ़ाई लिखाई जीवन पा जीवन पोषण पालन जिससे हम लोग को बड़ा दिक्कत का सामना कर करना पड़ रहा है। यहाँ से अब बाग लाल अमरू लाल अमरूद और सफ़ेद अमरूद यहाँ से उझै के जा रहा है जहाँ कि जो कि यहाँ से बमरौली बाकराबाद बाकराबाद बमरौली का अमरूद काफ़ी मशहूर है। पूरे वर्ल्ड में भी ये छाया है। अब यहाँ दो साल से एकदम से मतलब ख़राब हो रहा है फ़सल। हम लोग का जीवन यापन बहुत वो है। अब यहाँ से रोग लग जा रहा है, फ़सल नहीं आ रही है। अब हम लोग इसके लिए बहुत प्रयास करते हैं।